Hello friends, मैं हूं shivani, welcome है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैं आपको IBPS RRB के बारे में फुल डिटेल बताने वाली हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, यदि आप बैंक में जॉब लेना चाहते हैं और यदि आपका इंग्लिश वीक है, इंग्लिश में बहुत प्रॉब्लम होती है, आप हिंदी सब्जेक्ट चूज करना चाहते हो, जी हाँ फ्रेंड्स, तो बैंक का एक ही सिर्फ एग्जाम होता है IBPS RRB का, जिसमें आप हिंदी का ऑप्शन ले सकते हो। जी हाँ फ्रेंड्स, IBPS RRB में हिंदी का ऑप्शन दिया जाता है, जिसमें कि आप इंग्लिश के जगह पर हिंदी चूज कर सकते हो और हिंदी में एग्जाम दे सकते हो। जी हाँ फ्रेंड्स, तो सारे डिटेल्स में इसमें स्टेप बाय स्टेप बताने वाली हूँ कि कितने मार्क्स का ये हिंदी का क्वेश्चन होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, इसमें syllabus क्या होता है, कितने घंटे का ये जो है एग्जाम होता है, कब ये एग्जाम आता है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो स्टेप बाय स्टेप मैं फुल डिटेल्स में बताने वाली हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा तभी आपको अच्छे से समझ आ पाएगी। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि इस तरीके का वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुँचे। जी हाँ फ्रेंड्स, तो पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाली हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे जो है IBPS RRB के बारे में सारा डिटेल्स दिया गया है, syllabus के बारे में फुल डिटेल में आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाले। जी हाँ फ्रेंड्स, कि आपके जो है मैथ में कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, रीजनिंग का जो कौन सा क्वेश्चन पूछा जाएगा, हिंदी का सारा डिटेल्स मैं आपको बताने वाली हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए। जी हाँ फ्रेंड्स, तो सारा डिटेल मैं इसमें बताने वाली हूँ कि एग्जाम कब होता है, कौन कौन से pattern में होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, जो कितने फेज आपको इंटरव्यू में क्या क्या पूछा जाएगा, तो सारा डिटेल्स में बताने वाली हूँ, कितने मार्क्स का होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, आप देख सकते हो यहाँ पे जो प्रीवियस ईयर का जो है पीडीएफ दिया गया है, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। यदि आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का पीडीएफ चाहिए तो यहाँ से आप ले सकते हो। जी हाँ जी हाँ फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे पोस्ट के बारे में बताया गया है, इसमें फोर पोस्ट होते हैं। पहला जो ऑफिस असिस्टेंट यानी बैंक क्लर्क का, दूसरा जो है ऑफिसर स्केल वन यानी कि bank po. जी हाँ फ्रेंड्स, तीसरा जो है ऑफिसर स्केल टू, जी हाँ फ्रेंड्स, और चौथा जो है ऑफिसर स्केल थ्री। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे चार पोस्ट के बारे में जो है बताया गया, तो फुल डिटेल मैं आपको बताने वाली हूँ। आप देख सकते हो नीचे जो है IBPS RRB syllabus का जो है pattern के बारे में बताया गया। जी हाँ फ्रेंड्स, तो मैं सारा डिटेल आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाली हूँ, pattern इसमें क्या क्या होने वाला है। जी हाँ फ्रेंड्स, पहला जो है इसमें प्रीलिम एग्जाम होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, प्रीलिम्स एग्जाम आपका पहले होगा, फिर जो आपका जो है मेंस एग्जाम लिया जाएगा। यदि आपने प्रीलिम्स एग्जाम को क्वालिफाई कर लिया तो आपका मेंस एग्जाम होगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपका जो है मेंस एग्जाम यदि आपने क्वालिफाई कर लिया है तो आपका जो इंटरव्यू लिया जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, तो थ्री फेज में जो है आपका सिलेक्शन होगा। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हो सब्जेक्ट कौन कौन से होने वाले हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड syllabus होगा। जी हाँ फ्रेंड्स, मैथ लोकल जो है रीजनिंग syllabus होगा, वर्बल एबिलिटीज syllabus होगा। जी हाँ फ्रेंड्स, और भी डिटेल्स मैं आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, कितने जो है मार्क्स का एग्जाम हुआ, कितने घंटे में ये जो एग्जाम लिया जाता है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने वाली हूँ सारा डिटेल्स, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। यहाँ पे और भी डिटेल्स मैं आपको बताने वाली हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, आपका जो यहाँ पे हिंदी का भी सब्जेक्ट ले सकते हो, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, तो हिंदी का सब्जेक्ट आप किस तरीके से ले सकते हो, किस तरीके का क्वेश्चन आता है, आपको इंग्लिश लेना चाहिए हिंदी लेना चाहिए, सारा मैं फुल डिटेल्स में बताने वाली हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो है ऑफिसर असिस्टेंट के लिए जो यहाँ पे बताया गया, बैंक क्लर्क के लिए कैसा एग्जाम होगा, कितने मार्क्स का होगा, कौन से सब्जेक्ट में कितना मार्क्स होगा। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे डिटेल्स दिया गया, आप देख सकते हो यहाँ पे प्रीलिम्स एग्जाम का दिया गया क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी कि जो मैथ का जो है फोर्टी क्वेश्चन फोर्टी मार्क्स के होंगे। जी हाँ जी हाँ फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि प्रीलिम्स एग्जाम में जो है आपके दो ही सब्जेक्ट के जो है एग्जाम होंगे, मैथ और रीजनिंग। जी हाँ फ्रेंड्स, जो कि 45 मिनट्स के होंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, मैथ भी 40 क्वेश्चन फोर्टी, 40 मार्क्स के होंगे, रीजनिंग भी 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स के होंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, यानी कि टोटल 80 मार्क्स का आपका क्वेश्चन आएगा और 45 मिनट में आपको कंप्लीट करना है। जी हाँ फ्रेंड्स, और जो है उसके बाद आपका जो है यदि प्रीलिम्स आपने कंप्लीट कर लिया तो उसके बाद जो है आपका मेन्स का एग्जाम होगा। जी हाँ फ्रेंड्स, मेन्स का एग्जाम जो है कौन कौन सा सब्जेक्ट आएगा वो डिटेल्स मैं आपको बता दे रही हूँ। आप देखते हो रीजनिंग का आएगा 40 क्वेश्चन 50 मार्क्स का। जी हाँ फ्रेंड्स, आप देखते हो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड 40 क्वेश्चन 50 मार्क्स का। जी हाँ फ्रेंड्स, जनरल अवेयरनेस जो है 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स का। जी हाँ फ्रेंड्स, कंप्यूटर का भी आएगा 40 क्वेश्चन 20 मार्क्स का। जी हाँ फ्रेंड्स, कंप्यूटर जो है 40 क्वेश्चन रहेगा, लेकिन आपको मार्क्स 20 यहाँ पे मिलेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, उसके बाद इंग्लिश, इंग्लिश या हिंदी, इंग्लिश भी आप ले सकते हो या फिर आप हिंदी भी ले सकते हो। जी हाँ फ्रेंड्स, दोनों में कोई भी आप ले सकते हो। यदि आपको इंग्लिश में प्रॉब्लम है तो आप हिंदी भी ले सकते हो। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत ही ईजी कर दिया है, यहाँ पे आप हिंदी भी ले सकते हो। बस एक बैंक का एक ही एग्जाम है IBPS RRB के, जहाँ पे हिंदी का ऑप्शन दिया जाता है, जो कि आपको 40 क्वेश्चन आएगा 40 मार्क्स का। जी हाँ फ्रेंड्स, 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स का यदि आप हिंदी लो तो हिंदी में भी, इंग्लिश हो तो इंग्लिश में भी आपको दिया जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, और ये जो है 2 आवर्स का आपका एग्जाम होगा। जी हाँ फ्रेंड्स, जी हाँ फ्रेंड्स, तो आपका मेंस में जो है मैथ, रीजनिंग, हिंदी और कंप्यूटर नॉलेज और जो है जनरल अवेयरनेस से आपका क्वेश्चन आएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे 2 आवर्स के आपके एग्जाम लिए जाएंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे यदि आपने जो है क्वालिफाई कर लिया मेंस तो आपका जो इंटरव्यू का जो है प्रोसेस होगा। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सारे डिटेल्स में इंटरव्यू के बारे में बताने वाली हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, और बैंक पीओ का जो क्या क्या syllabus होने वाला है, उसका प्रीलिम्स में कितने जो सब्जेक्ट से आपके क्वेश्चन आएंगे, मेन्स में क्या क्या होगा, तो सारे डिटेल्स में इसमें बताने वाली हूँ। तो बैंक पीओ का भी मैं इसके बाद बताने वाली हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए तभी आपको अच्छे से समझ आ पाएगी। जी हाँ फ्रेंड्स, ये तो बैंक क्लर्क का मैंने बता दिया, अभी मैं आपको बैंक पीओ का जो सारा डिटेल्स बताने वाली हूँ। आप देख सकते हो ऑफिसर स्केल वन यानी कि बैंक पीओ का यहाँ पे डिटेल्स दिया गया, इसमें भी सेम प्रोसेस रहेगा। जी हाँ फ्रेंड्स, जो बैंक क्लर्क का मैंने बताया वही प्रोसेस यहाँ पे भी रहेगा। 45 मिनट्स का आपका एग्जाम होगा। मैथ और रीजनिंग जो है 80 मार्क्स के जो है फोर्टी फोर्टी मार्क्स के जो है 80 मार्क्स के आपका एग्जाम होंगे। 45 मिनट्स में आपको कंप्लीट करना है। जी हाँ फ्रेंड्स, प्रीलिम्स का यही होगा जो है प्रोसेस, और मेंस का जो है वही आपका सब्जेक्ट दिया जाएगा, मैथ, रीजनिंग, कंप्यूटर, इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस। जी हाँ फ्रेंड्स, इस, इसमें भी आपका 2 आवर्स का जो है टाइम दिया जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, और आप देख सकते हो यहाँ पे ऑफिसर स्केल 2 और 3 का डिटेल्स दिया गया है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे जो है स्केल 2 और 3 का मैं डिटेल्स आपको बताने वाली हूँ कि इसमें कैसा आपको एग्जाम होने वाला है। जी हाँ फ्रेंड्स, इसमें जो है आपका प्रीलिम्स का नहीं होगा, डायरेक्ट आपका एक ही एग्जाम लिया जाएगा। यहाँ पे रीजनिंग एबिलिटी 40 मार्क्स 50 फोर्टी क्वेश्चन जो है फिफ्टी मार्क्स के लिए जाएंगे। रीजनिंग का फोर्टी क्वेश्चन फिफ्टी मार्क्स के। जी हाँ फ्रेंड्स, और जो है फाइनेंशियल अवेयरनेस फोर्टी क्वेश्चन जो है फोर्टी मार्क्स के, कंप्यूटर का भी फोर्टी क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स के, और इंग्लिश यहाँ पे आप हिंदी नहीं ले सकते। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे आप सिर्फ इंग्लिश ले सकते हो। फोर्टी क्वेश्चन जो है फोर्टी मार्क्स के लिए जाएंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे भी आपको जो है टू आवर्स का टाइम दिया जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, तो अभी डिटेल्स में आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाली हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, की मैथ में आपके कौन कौन से चैप्टर से क्वेश्चन पूछने वाले हैं और रीजनिंग में आपका कौन कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन कौन सा क्वेश्चन आपको पढ़ना चाहिए। जी हाँ फ्रेंड्स, कौन कौन सा जो है आपका चैप्टर पढ़ना चाहिए जिससे कि मेन जो है क्वेश्चन आते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, तो सारे डिटेल्स में इसे बताने वाली हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए। आप देख सकते हो यहाँ पे जो है स्केल थ्री का जो डिटेल्स दिया गया, यहाँ पे जो ढाई घंटे का आपका एग्जाम लिया जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे भी जो सारा वही प्रोसेस दिया गया है, सारे जो फोर्टी क्वेश्चन फोर्टी मार्क्स के दिए जाएंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हो और भी स्क्रॉल करते हुए नीचे आना और भी डिटेल्स मैं आपको बता देना चाहता हूँ। दोस्तों इंटरव्यू का भी यहाँ पे डिटेल्स दिया गया, मैं सारा डिटेल्स आपको बताने वाली हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, तो और भी डिटेल्स यहाँ पे आपको बताने वाले। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने पहले ही बताया कि टू आवर्स थर्टी से मिनट्स का यहाँ पे जो है आपका एग्जाम लिया जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, अभी डिटेल्स में आपको बताने वाली हूँ कि आपका जो है रीजनिंग में कौन सा चैप्टर से पूछा जाएगा, हिंदी में आपको कौन कौन सा मेन चैप्टर है। जी हाँ फ्रेंड्स, सारी डिटेल्स आपको बताने वाले। आप देख सकते हो यहाँ पे syllabus के बारे में दिया गया, रीजनिंग पहला क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड रीजनिंग जो है Hindi, math, English, computer knowledge, general awareness और फाइनेंशियल अवेयरनेस। जी हाँ फ्रेंड्स, इतने जो है सब्जेक्ट से आपके क्वेश्चन आएंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, इतना जो है आपको पढ़ लेना है। और डिटेल्स में आपको बता देना चाहती हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पे रीजनिंग के बारे में बताया गया कि रीजनिंग का कौन कौन सा चैप्टर से आपका जो है क्वेश्चन आएगा, कौन कौन सा मेन चैप्टर यहाँ पे बताया गया। आप देख सकते हो। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हो syllogism, blood relation, direction test, जी हाँ फ्रेंड्स, कोडिंग डिकोडिंग, जी हाँ फ्रेंड्स, सारे जो है ये सब चैप्टर से आपके पूछे जाएंगे। सिटिंग अरेंजमेंट, पजल, जी हाँ फ्रेंड्स, इसका जो रीजनिंग का जो मेन होता है चैप्टर वो पजल होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, पजल आपके जो है बहुत सारे मार्क्स के आएंगे। सिटिंग अरेंजमेंट भी आपका मेन चैप्टर, ये सब आपको पढ़ लेना है। जी हाँ फ्रेंड्स, पजल और सिटिंग अरेंजमेंट मेन होता है। जी हाँ friends, blood relation, coding decoding, ये सब सारे से भी क्वेश्चन आपको पूछ लिया जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, डायरेक्शन से भी आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, तो और भी मैं आपको डिटेल्स बता देना चाहती हूँ कि मैथ में जो कौन कौन सा आपका जो है चैप्टर से क्वेश्चन आएंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, सारे डिटेल्स मैं आपको बताने वाली हूँ। आप दोस्तों यहाँ पे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी कि मैथ के बारे में बताया गया है। यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट, जी हाँ friend, time and work as problem, profit and loss, average, जी हाँ friends, H C F, L C M, जी हाँ friend, number system, number system जो आपका मेन चैप्टर होता है यहाँ पे आपको पढ़ लेना है सारा। जी हाँ फ्रेंड्स, आप देख सकते हो सारा रेशियो एंड प्रोपोर्शनल प्रोबेबिलिटी, जी हाँ फ्रेंड्स, सारा चैप्टर आपको यहाँ पे पढ़ लेना है। यदि आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो यहाँ से ले सकते हो, यही सब चैप्टर से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आप देख सकते हो यहाँ पे वर्बल के बारे में दिया गया, इंग्लिश के बारे में, यहाँ पे जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आएगा, एरर आएगा, जी हाँ friends, fill in the blanks, cloze test, जी हाँ फ्रेंड्स, ये सब आएंगे। आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हो सारा सब्जेक्ट का और इसी सबको आपको पढ़ लेना है। जी हाँ फ्रेंड्स, हिंदी के बारे में, कंप्यूटर के बारे में सारा डिटेल्स यहाँ पे दिया गया है। तो सारा मैं जो है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से डायरेक्ट आके इसका स्क्रीनशॉट लेके फिर यही सब चैप्टर चैप्टर को आपको पढ़ लेना है। जहाँ पर ये सब मेन चैप्टर है बैंक के लिए, आप किसी भी बैंक में एग्जाम दो, चाहे bank S S S B I का हो, जी हाँ friends, I B P S R R B का हो, आई बी पी एस का हो, जी हाँ फ्रेंड्स, कोई भी बैंक में, सारे बैंक में यही सब चैप्टर से जो आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सब जो है मेन जो है यहाँ पे सब्जेक्ट दिया गया है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स में शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि सबको इसके बारे में अच्छे से समझ आ सके। जी हाँ फ्रेंड्स, चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thank you.